हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। Welcome to my channel. Friends, आज पहला नवरात्रा है। आप जल्दी से माता रानी का दरबार लगाइए, चौकी सजाइए और माता रानी की पूजा कीजिए। नौ दिन माता रानी की भक्ति में हो जाइए। सत्रह अक्टूबर आज दिन शनिवार से 25 अक्टूबर तक बना दीजिए वातावरण को भक्ति में, क्योंकि इस बार अट्ठावन वर्षों के बाद शनि मकर कुंभ गुरु और धनु राशि में रहेंगे। कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त सुबह छः बजकर सत्ताईस मिनट से शुरू हो चुका है और दस बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। इसके बाद अभिजीत मुहूर्त शुरू हो जाएगा। सुबह ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट से शुरू होकर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। फ्रेंड्स, नौ दिन आप करिए रामचरितमानस का पाठ। मैं पूरे महीने भागवत, देवी भागवत का पाठ किया था। बहुत सुंदर सुंदर अच्छी अच्छी सच्ची घटनाएं, कहानियाँ नौ दिन तक मैं आपको सुनाती रहूँगी। मैंने आपसे पहले भी प्रॉमिस किया है कि जो भी आध्यात्मिक पुस्तकें मैं पढ़ रही हूँ, हमारे ग्रंथ, वो सब मैं आपको जानकारी देती रहूँगी। तो मैं आपको नवरात्रों में यानी नौ दिन माता रानी के शक्तिपीठों की पूजा, कहानियाँ लेकर आऊँगी। बने रहिएगा मेरे साथ। ध्यानु भक्त तारा रानी की कथा, बहुत सारे राजा महाराजाओं की सच्ची घटनाएं, मुगल शासन काल में किस राजा महाराजा ने कहाँ किस मंदिर में कौन से स्थापना की थी और उनकी सच्ची घटनाएं, कहाँ शक्ति पाई थी उन्होंने भक्ति करके माँ की। तो बने रहिएगा मेरे साथ। वैष्णो देवी की कथा, कांगड़े वाली माता की कथा, मनसा देवी, चिंतपूर्णी, नैना देवी, भैरव मंदिर, शंकर भगवान और चामुंडा माता की, गोरखनाथ जी की ज्वाला माई के दरबार में सच्ची घटना मैं आपको सुनाऊंगी। बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ मैं आपको लेकर आऊँगी। बस माता रानी के चरणों की धूल मिल जाए और सबका कल्याण हो जाए। माँ भगवती की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो फ्रेंड्स, आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। आने वाले नोटिफिकेशन नौ दिन तक माता रानी की सच्ची घटनाओं की कहानियाँ, सच्ची कहानियाँ आप तक पहुँचती रहें और आप भी भक्ति में हो जाएं। मैं जानती हूँ इस भाग दौड़ की लाइफ में किसी के पास भी देवीभागवत को पढ़ने का इतना समय नहीं है। हम लोग गृहस्थी लोग हैं तो इतना समय नहीं है। तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आध्यात्मिक बढ़िया कहानियाँ, जो सच्ची घटनाएं हैं। किसने अपनी जिह्वा काट कर माता रानी को चढ़ाई थी और फिर दोबारा से जीव लग गई थी। गुरु गोविंद सिंह ने, गुरु गोविंद सिंह जी ने, सॉरी माफ़ कीजिएगा, उन्होंने कहाँ हवन किया था माँ से भय मुक्त होने के लिए और कितनी माता रानी की पूजा की थी। सच्ची घटनाएं मैं आपके लिए लेकर आऊँगी। तो आप नौ दिन तक बनी रहिएगा मेरे साथ। शक्तिपीठों का इतिहास, देवी मंदिरों की स्थापना, माता के नौ नाम, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, मैं बहुत सारी कहानियाँ आपका लेके आऊँगी। छिन्नमस्तिका नाम पढ़ने का क्या कारण है, और क्यों माता का नाम छिन्नमस्तिका पड़ा था। ये बहुत सारी दंत कथाएं मैं आपके लिए लेकर आऊँगी, तो प्लीज़ मेरे साथ बने रहिएगा 9 दिन तक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये वीडियो आप शेयर भी कर सकते हैं अपने फैमिली मेम्बर के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ। और अगर आपको मेरी सच्ची कहानियाँ जो मैं आपको सुनाऊंगी अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में जय माता की लिखिएगा। तो फ्रेंड्स, मुझे आप कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं कि कौन-कौन सी कहानियाँ आप सुनना चाहते हैं। मैं तो 9 कहानियाँ आपको सुनाऊंगी 9 दिन तक, दशहरा पूजन और बहुत सारी video. Till then bye bye, जय माता दी।